नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? gardening with Neelam में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये देखिए मेरा क्रोटन का प्लांट। आपको पता है, ये वेस्ट मटेरियल जिसे लोग फेंक रहे थे उसमें मैंने लगाया। तो पहले तो लोगों ने कहा क्या कबाड़ में लगाना, पॉट खरीद लीजिए, बर्तन कर, गमले खरीद लीजिए। मैंने कहा नहीं, मुझे तो इसी में लगाना है और इसको फिर मैंने ऊपर से हल्का पेंट किया, उसी में लगा। इतनी अच्छी ग्रोथ हुई। यहाँ पे ये देखिए, ये भी एक कबाड़ का ही जुगाड़ है। यहाँ पे जो दरवाजे पे मच्छरदार मच्छरों के लिए जाली लगी थी, लगी रहती है ना, तो उसी का थोड़ा सा हिस्सा बचा हुआ था, उसी में मैंने रस्सी लपेट करके और उसमें मनी प्लांट लगा लिया। अब इसी में इसकी अच्छी ग्रोथ हो रही, जड़ें बड़े अच्छे से पकड़ ले रही हैं। तो ये सारे मेरे जो हैं कबाड़ से जुगाड़ वाले ही हैं। ये देखिए फ्रिज से निकला हुआ पा, पार्ट है और उसी में मैंने करी पत्ता का लगा दिया है प्लांट और बहुत ही अच्छी ग्रोथ हुई है। जबकि इसके नीचे दोनों साइड में ही खुला हुआ था, फिर बोरी लगा करके मैंने एक साइड से फिर उसको बांध दिया और एक साइड को ऐसे खुला ही रखा और पौधे लगा लिए। तो ये भी देखें, ये प्लास्टिक का ही छोटा सा ड्रम था, उसको काट करके और दो पार्ट में करके इसमें मैंने देखिए एवरग्रीन, चाइनीज़ एवरग्रीन लगा दिया और उसी में एक ना ओल का पौधा भी निकल आया है। मैंने कहीं फेंका होंगे छोटे से ओल के टुकड़े, जो कि मैं अचार बनाई थी तो गांव से आया था, बहुत सारा बचा था, तो इसी क्यारी में मैं डाल दी थी। तो ये देखिए फ्रीज़र का एक पार्ट है जिसे नीचे से बोरी लगा के बांधा हुआ है रस्सियों से, और उसमें मन मैंने करी पत्ता लगाया है तो कितनी अच्छी ग्रोथ हुई। और दूसरे साइड ये कटिंग से लगा हुआ है मेरा रंगून क्रीपर मधुमालती, जो कि बोरी में लगा है, एक जो सीमेंट का वाइट सीमेंट बोरी आता है ना, उसी में लगा दिया है। और इस तरह से मैं ऐसे ही कबाड़ से जुगाड़ करती रहती हूँ। इधर मैंने देखे सामने जो क्यारी, ईंटों की क्यारी बनाई है, और क्यारी बनाने के बाद सारे किचन वेस्ट इसी में लगा दी थी। देखिए मैंने करेले का बीज लगाया है, ये तीन ईंटों की क्यारी है और नीचे मैंने बोरी बिछा दिया था, उसके बाद गार्डन की जो लीफ होते हैं वो बिछा दिया था। और ये भी एक देखें जो पेंट का डिब्बा है उसी में लगा हुआ है। तो ज़रूरी नहीं बड़े ही पॉट रहे हैं। अब देखें ये जो मेरा केले का पौधा लगा है, मैंने बोरियों को सील करके ग्रो बैग खुद ही घर पे बनाया था और उसी में लगाया था, उसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। उतना स्पेस जो है ना गमलों में नहीं मिल पाता है जितना हम लोग जो इस तरह से बोरियों को काट करके सील करके बनाते हैं। तो इस तरह से देखें ये जो तेल का डिब्बे का था कंटेनर, उसको काट दिया, उसी में एक पौधा लगा दिया है। और इधर भी मैंने क्यारी बनाई है, जितना भी किचन का फल फल सब्जियां होती हैं उनके छिलके इसी में डालती जाती हूँ और इसी में मैंने अरबी के पत्ते लगा दिए हैं। तो ये मेरे बैकयार्ड गार्डन का है, पीछे का एरिया है, तो वहाँ पे कुछ पौधे लगे हुए हैं, आम के पेड़ हैं। और ये देखें बोरी में बोरी को छोटा सा काट करके मैंने बची हुई बोरी को काट करके गमला बनाया था और उसी में मैंने ये एलोवेरा लगा दिया।
और ये देखें, जितने भी नर्सरी बैग होते हैं, ग्रो बैग, जो हम लोग पौधे ले आते हैं, मिलते हैं, काली वाली पॉलिथीन, उसको फेंकते नहीं है। उसमें या तो आप कोई बीज लगा लीजिए या कोई कटिंग लगा लीजिए, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। ये देखें सामने जो मैंने ग्रो बैग खुद ही बनाया है और इसमें मैंने सारा मिक्स बना करके सॉइल रखा हुआ है। और ये है जो सब्जी वाला थैला नहीं होता है, उसी का एक छोटा सा पार्ट बचा हुआ था, तो उसको सील करके मैंने इसमें स्पाइडर प्लांट की कटिंग लगा ली है। उसकी भी ग्रोथ हो रही है। और नीचे जो जो है उधर जो फट गया थोड़ा, वो झोले का है। तो इस तरह से मैं इसी में सारी मिट्टी भर लेती हूँ, मिक्स करके सब कुछ है, बस गमलों में लगा करके मिट्टी को पौधों को लगा लेना होता है। ये देखें, ये पेंट का डिब्बा है एक लीटर का, और उसी को मैंने हल्का सा पेंट कर लिया था और उस पर पोल्का डॉट का पेंट लगा लिया, जबकि ये तीन साल हो गया फ्रेंड, लेकिन देखिए अभी चल ही रहा है और बहुत मजबूत होता है पेंट का डिब्बा। तो इस तरह से कबाड़ का जुगाड़ करें। देखिए इसमें एलोवेरा लगा हुआ है, जो कि एलोवेरा अब बढ़ नहीं रहा है बहुत ज़्यादा, इसको बड़े पॉट की ज़रूरत है, तो मैं किसी दूसरे बड़े पॉट में लगा दूँगी। तो ऐसे ही देखिए पानी की बॉटल आती है ना, जो हम लोग ट्रेन में सफ़र करते हैं या फिर जैसे जो हम लोग मिनरल वाटर बाहर से ख़रीदते हैं मार्केट से, या तो उस तरह से वो वेस्ट हो जाती हैं, तो उनको काट करके कोई पौधा लगा दीजिए। इसमें एलोवेरा और जो है अजवाइन का प्लांट लगाया है। ये भी वही बॉटल है, इसको पेंट भी कर दिया मैंने। आप पेंट करें या ना करें, जैसी आपकी मर्ज़ी, आप ऐसे भी लगा सकते हैं अगर आपके पास समय नहीं है, अगर आप पेंट का झंझट नहीं पाड़ना चाहते हैं। देख सकते हैं कितने भी छोटे छोटे पॉट हैं, कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है। और ये कुछ पॉट मैंने ऐसे कटिंग करके रखे हुए हैं। और ये बिस्किट का डिब्बा था, उसी में मैंने ये सिर्फ रेत रखी हुई है और जितनी भी कटिंग रहती है उसको मैं इसमें लगाती रहती हूँ। सिर्फ रेत है फ्रेंड्स, और रेत में बहुत ही अच्छी कटिंग लग जाती है। तो इस तरह से आप कोई भी कबाड़ में फेंकने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने गार्डन में बिना खर्च के यूज कर सकते हैं। जो बिगनर्स हैं, जिनको अभी स्टार्टिंग किए हैं गार्डनिंग करना, वो सब इस तरह के पॉट का इस्तेमाल करें, कम खर्च में अच्छी गार्डनिंग। जब और अगर हम सजा के रखें तो ये सभी जो पॉट होते हैं बड़े अच्छे लगते हैं। और ये देखें, ये एक लीटर की कोल्ड ड्रिंक की बॉटल में और रियो का प्लांट कितनी अच्छी ग्रोथ किया हुआ है। रियो तो ऐसे पौधा है ना, इसको बहुत ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं होती है और ना ही बहुत ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत होती है, बहुत अच्छे से सर्वाइव कर लेता है। अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं गार्डनिंग की तो आप ये रियो का प्लांट ज़रूर लगाएं। और इसमें एक साइड से बेबीज़ निकलते रहते हैं तो इसके बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं। अब इसको मैं अच्छे से सही करके दूसरे पॉट में लगाऊंगी क्योंकि ये ओवर ग्रोथ हो गया है, इसमें बहुत ज़्यादा जड़ें निकल आई हैं, बड़ा पौधा हो गया है। और दूसरे पॉट में अलग अलग करके शिफ्ट कर दूँगी। तो इस तरह से कबाड़ से जुगाड़ का इस्तेमाल करके आप कम खर्चे में अच्छी गार्डनिंग कर सकते हैं। और इस तरह से हम अपने एनवायरनमेंट को भी साफ़ सुथरा रखेंगे और अपने गार्डन में कम खर्चे में अच्छी गार्डनिंग भी हो जाएगी।
तो दोस्तों कटिंग से लगाएँ, वेस्ट मटेरियल का यूज़ करें। इस तरह से आप जब गार्डनिंग करेंगे ना तो आपको कम खर्चा पड़ेगा और आपका शौक़ भी पूरा हो जाएगा। ये देखिए ऊपर जो सब रखे हुए हैं रेलिंग पे, ये सब मेरे कबाड़ से जुगाड़ ही हैं। ये सब जो पेंट के डिब्बे आते हैं, देखें हर जगह मेरे उसी तरह के प्लांट लगे हुए हैं। यहाँ पर भी एक पेंट के डिब्बे में मैंने यहाँ पर मनी प्लांट लगा दिया और एक पे टर्टल वाइन लगा दी है। बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। ऐसा नहीं है कि डिब्बे प्लास्टिक के हैं तो उनमें पौधों की ग्रोथ नहीं होगी। हाँ, बस एक बात ध्यान रखिएगा कि जो ड्रेनेज होल का बहुत ज़रूरी है ध्यान देना, और जो सॉइल होती है, मिट्टी जो हम तैयार करते हैं, वेल ड्रेन होनी चाहिए, मतलब कि बहुत चिकनी मिट्टी नहीं होनी चाहिए। अब ये देखें, ये भी कबाड़ से जुगाड़ का ही है। एक बड़ी सी पीवीसी पाइप थी और घर पे जूट के बोरे रखे थे, उनको मैंने इसी पीवीसी पाइप पर रस्सियों के सहारे लपेट दिया और उसके बाद मनी प्लांट इसी पर बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है। देख सकते हैं आप कितना अच्छा इसकी पत्तियों का साइज हुआ है। जूट की बोरी जो है वो नमी सोखे रहती है और मनी प्लांट को उनसे हमेशा नमी मिलती रहती है। इस वजह से मनी प्लांट का साइज़, उनकी पत्तियों का साइज़ इस तरह से बड़ा होता है। घर पे गमला भी बनाना बहुत ही आसान है। अब ये देखिए, बेकार टॉवेल पड़ी थी और सीमेंट थोड़ा सा बचा हुआ था, उसको पूरे सीमेंट को पूरी टॉवेल में लपेट करके एक बड़े से डिब्बे पर रख दिया था, तो इस तरह से ये गमला तैयार हो गया। और ये गंदा हो गया है, इसको और अच्छे से अभी मुझे पेंट करना है। और वेस्ट मटेरियल में ही मैंने चाइनीज़ एवरग्रीन का प्लांट लगा दिया है। तो इस तरह से आप बहुत छोटे छोटे डिब्बों में भी, अब ये देखें हम जाड़ों के लिए जो हमारी गुलदावदी होती है उसकी कटिंग मैं लगा रही हूँ बहुत सारी, ताकि जाड़े के लिए बहुत सारे पौधे तैयार हों। तो ये प्लास्टिक का, का बॉटल जो आती है पानी की, उसमें लगा दिया है। ये कटिंग भी मैंने इसी तरह से लगाया है, पानी की बॉटल जो पीने के लिए आती है उसी को बेकार हो गया था तो उसको काट करके मैंने लगा लिया। तो इस तरह से चीज़ों का इस्तेमाल करके, कबाड़ से जुगाड़ करके आप वेस्ट मटेरियल का गार्डनिंग में बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल कर सकते हैं। कटिंग लगाने के लिए, कटिंग लगाने के लिए तो सबसे बेस्ट होते हैं ये जितने भी वेस्ट मटेरियल्स होते हैं। और छोटे-छोटे प्लांट्स भी बहुत अच्छे से इसमें लग जाते हैं जिनकी रूट्स बहुत छोटी होती हैं। और इस तरह से ये जो नर्सरी बैग मिलते हैं हम लोगों को, पॉली बैग जो हम लोग प्लांट लेके आते हैं, उनको भी बिल्कुल नहीं फेंकना चाहिए, बहुत ही अच्छे होते हैं। और अगर हमारे पास कभी-कभी कटिंग बहुत सारी हो जाती है तो हम कहाँ इतने सारे गमले खरीदेंगे, तो ये फेंकने से अच्छा है इनका इस्तेमाल कर लिया जाए। जब भी आप नर्सरी से पौधे लाते हैं तो उनको बड़े सावधानी से निकाल लें और उसके बाद ये इसको संभाल के रख लें। तो इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके हम कम खर्च में बहुत बढ़िया गार्डनिंग कर सकते हैं। दोस्तों, गार्डनिंग का मतलब ये नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा पैसे ही खर्च करें। डिस्पोजल ग्लास को भी आप बहुत बढ़िया यूज कर सकते हैं कटिंग लगाने के लिए या सीड ग्रो ग्रो करने के लिए। तो इस तरह से उसमें नीचे होल करना बहुत ज़रूरी है, बिना होल के तो ये आपका कोई भी पौधा सड़ जाएगा। तो ये देखिए, मैं इसमें गुलदाउदी की कटिंग लगा दे रही हूँ। और ये सब भी जितने भी आप देख रहे हैं सब वेस्ट मटेरियल में लगे हुए ही मेरे पोर्चुलाका और पोर्सलिन के प्लांट हैं। रियो का प्लांट भी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल में लगा हुआ है, छोटी सी। तो कुछ को मैंने पेंट किया है और कुछ को मैंने ऐसे ही लगा दिया है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बड़े पॉट ही, अब बताएँ यहाँ पर रखने के लिए मुझे बड़े पॉट तो नहीं यूज हो पाएंगे, छोटे छोटे पॉट ही रख सकती हूँ मैं यहाँ पर। तो छोटे पॉट भी बड़े यूज़फुल होते हैं, उनको बेकार ना समझें। और इसी तरह से जो भी हमारे सामान आते हैं उनकी पैकेजिंग में इस तरह के थर्माकोल बॉक्स होते हैं, छोटे हों या बड़े, सभी में प्लांट्स जो कम रूट वाले होते हैं, छोटे रूट वाले होते हैं। जैसे ये रेन लिली मैंने लगाया है, ये थर्माकोल का बॉक्स है, इसमें मैंने रेन लिली लगाया है और ये दो से तीन साल हो गए इसको इसी में लगे हुए। इसी में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। तो मैं जब रिपोर्टिंग करती हूँ तो थोड़े से प्लांट्स दूसरे पॉट में लगा देती हूँ और उसके बाद इसकी मिट्टी और खाद चेंज करके मिट्टी को फिर से इसी में लगा देती हूँ। तो ये सब हम, और लाइट वेट भी होता है, और हम क्यों फेंकें, इस बेकार ही होता है ना, फेंकने से क्या मिलेगा, चारों तरफ कूड़ा ही होगा। और इस तरह से हम लोग देखें गार्डनिंग में यूज़ भी कर लेंगे और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। इनको पेंट करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास थर्माकोल का कोई भी बॉक्स हो तो आप सीड ग्रो करने के लिए, बीज लगाने के लिए या फिर कटिंग लगाने के लिए बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इनमें ऐसा नहीं है कि इनमें ग्रोथ नहीं हो रही है, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, बहुत अच्छे फूल आए हैं मेरे रेन लिली में देखें। और इस तरह से मैं नर्सरी के बैग भी देख सकते हैं, हर जगह मैं इस्तेमाल की हूँ। ये देखें छोटे से छोटे पॉट को इस तरह से लगा कर ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना फ्रेंड्स। आप बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। और आप बिगनर हैं, गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं तो आपके लिए तो बहुत ही यूज़फुल है। कम खर्च ने कम खर्च में बहुत बढ़िया गार्डनिंग हो सकती है। और इस तरह से अगर ये प्ला, प्लांटर गिरते भी हैं, अगर हाइट पे रखा है आपका, गिरते भी हैं तो वो डैमेज नहीं होंगे। आप फिर से इनको रीयूज़ करके, पेंट करके और डेकोरेट करके, चेंज करके आप बना सकते हैं। इस तरह से आप बोरियों का भी इस्तेमाल करें, सीमेंट की, चावल की, गेहूं की बोरियां जो होती हैं ना, उनको भी या तो ऐसे ही लगा दें पौधे मिट्टी डाल करके, या फिर उनकी कटिंग करके उनको ग्रो बैग का शेप दे करके भी आप छोटे से बड़ा ग्रो बैग बना सकते हैं कम खर्चे में। कम खर्चे क्या, बिल्कुल बेकार ही फेंके जाते हैं सीमेंट की बोरियां। तो इस तरह से वो हल्की भी होती हैं, अगर टेरेस पे गार्डनिंग कर रहे हैं लाइट वेट भी होती हैं, खर्चा भी नहीं होता है। और प्लांट्स भी हम लोग जो होते हैं फ्री के ही हैं, ये बीज से लगे हुए हैं सारे। जो मेरा सदाबहार का है, अगर सदाबहार का एक प्लांट आपके पास है ना तो अगले साल उसमें बहुत सारे और भी पौधे नए नए निकलने शुरू होते हैं, क्योंकि सदाबहार बीज से बड़े आराम से लग जाता है। और ये देखें पर्पल हार्ट, ये तो कटिंग से थोड़ी सी भी कटिंग आप लेकर आएंगे ना कहीं से, तो ये भी बहुत अच्छे से कहीं भी किसी भी कंडीशन में बड़े आराम से लग जाता है। बस हाँ, इसको धूप चाहिए होती है। ये देखें टीन का कंटेनर है जिसमें तेल आता है, उसी में मैंने चंपा का प्लांट लगाया है और उसके बाद उसी में मैंने रेन लिली भी लगा दिया है। तो एक पॉट में आप दो तरह के प्लांट लगा सकते हैं। अगर बड़ा प्लांट है उसके नीचे छोटे छोटे प्लांट प्लांट लगा दीजिए, फूलों वाले लगा दीजिए। तो इस तरह से आप बहुत सारे पौधे तैयार भी हो जाएंगे और आपका खर्चा भी कम होगा। इस तरह से होल बना करके भी छोटी छोटी कटिंग लगा करके भी आप लगा सकते हैं। देखिए ये कितने छोटे से बॉटल में लगा हुआ है, लेकिन और ये पूरे समय टेरेस पे ही रहता है। कभी कभी तो दस दिन तक मैं पानी भी नहीं डालती हूँ, फिर भी ये सर्वाइव कर लेता है। इतना हार्डी प्लांट होता है ये पर्पल हार्ट। ये देखें कटिंग लगाई हुई है मैंने। अब इसको इस तरह से छोटे से पॉट में भी लगा रखा है। प्लास्टिक जो हमारे पास कंटेनर्स होते हैं ना, बॉटल होती है या तेल का कंटेनर होता है, उसको भी लगा दें। देखिए आपके सामने ही, ऐसा नहीं है कि ग्रोथ नहीं होती है। ऐसे फेंकने की बजाय उनका इस्तेमाल करके फेंकें। ये देखें इसमें स्वीट आई थी, रसगुल्ला आया था और उसके बाद इसमें भी मैंने नीचे होल करके सिंगोनियम लगा लिया है और ऊपर से खूबसूरत से पत्थर जो आते हैं रेडीमेड, और कुछ तो कंस्ट्रक्शन में यूज हो, जब बालू होती है ना बजरी, तो जब उसको छान करके प्लास्टर होता है ना, तो जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं वो बच जाते हैं, तो उनका भी यूज मैं कर लेती हूँ डेकोरेशन के लिए। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं वो भी। तो आप इस तरह से कबाड़ से जुगाड़ का आप इस्तेमाल करेंगे ना, तो आपको एक से एक आइडिया आने लगेगा। आप गार्डनिंग शुरू तो करें तो देखें एक से एक आपको आइडिया आएगा। आपको प्लांट्स भी हर जगह मिल जाएंगे और आपको लगाने का आइडिया भी आ जाएगा। आप वेस्ट मटेरियल का यूज़ करना सीख जाएंगे। तो हम छोटे से छोटे प्लांटर में भी बड़े आराम से पौधे लगा सकते हैं। इनकी अच्छी ग्रोथ आप देख ही सकते हैं। पत्तियों का साइज़ देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। तो ये छोटे छोटे पॉट को हैंडल करना बहुत ही आसान होता है और कोई नुकसान भी नहीं होता है। और हमारे घरों में बहुत सारे मिल ही जाते हैं। आप ध्यान से तो देखिए, कहीं ना कहीं आपके पास भी कुछ ऐसा बेकार सामान होगा जिसका आप अपने बागवानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर चाह है, शौक़ है, तो रास्ता अपने आप मिल जाएगा। बहुत खर्चा नहीं करने की ज़रूरत है, बहुत समय देने की ज़रूरत नहीं है। आप स्टार्टिंग में हार्डी प्लांट लगाएं जो कि कटिंग से लग जाएं, मुफ्त के पौधे लाएं, बहुत महंगे पौधे स्टार्टिंग में ना लगाएं और ना ही बहुत महंगे पॉट इस्तेमाल करें। बेकार मटेरियल्स में ही अपनी गार्डनिंग की शुरुआत करें। तो जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप उसी हिसाब से महंगे प्लांट्स भी ला सकते हैं। ये देखें कितनी अच्छी कटिंग की ग्रोथ हो गई है इसमें।
ये भी पानी की ही बॉटल है। पानी की बॉटल तो बहुत इधर उधर वेस्ट होती है, फेंकी जाती है। कहीं हम सफ़र कर रहे हो तब भी बहुत सारी बॉटल्स हमारे पास हो जाती है, तो क्या फ़ायदा उसको। इस तरह से डीआईवाई करके हम नए नए प्लांटर बना करके और उनका गार्डनिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए मैंने पेंट कर दिया है, ये कितना खूबसूरत लग रहा है। इसमें खाना पैक होकर के आया था होटल से। तो आपके हर किसी के वहाँ कुछ ना कुछ इस तरह से वेस्ट मटेरियल मिलते ही हैं। अभी देखिए ग्लास में मैंने जो स्पाइडर प्लांट के बेबीज़ होते हैं उनको लगा दिया है, तो सुंदर भी लग रहा है और उसमें कुछ ही दिनों में रूट्स निकल आएगी। और इस तरह की छोटी छोटी मटकियाँ तो हर घर में कहीं ना कहीं होती ही हैं, इधर उधर फेंकने की बजाय उसमें पौधे लगा दें। मनी प्लांट कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और आपके पेंट हो, आपके पास कोई भी पेंट हो, आप पेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने घर को, अपने आसपास के वातावरण को खूबसूरत बनाएं दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।